कहानी की सुरुआत होती है बिली नाम के एक विजल से जो अपने बेश्ट फ्रेंज सोकराटीज नाम के एक लायन के साथ मस्ती कर रहा होता है तब ही उसे वहाँ हाइना पूप मिलता है जिसे वह एक छड़ी की मदद से गोल्फ की तरह खेलने लगता है तब ही वहाँ उसकी वाइब बोनी आती है और उसे कहते है कि वो पानी लाने के लिए जाने वाला था पर वो यहाँ टाइम पास करने में लगा हुआ है वहाँ जंगल के कुईन हाथी उनके पास आती है और कहते है कि इस साल उनकी नदियों में पानी नहीं आया है जबकि हर साल तो इस समय तक न पूद कर एक छोटी से बोट में आ जाता है, जहां उसे और भी कुछ एनिमल्स उस बोट पे मिलते हैं, उन सारे एनिमल्स को इंसानों की वज़ा से अपने घर को छोड़ कर भागना पड़ा था, वो एक ऐसे जगा की तलास में जा रहे होते हैं, जहां अभी तक इंसान ना प इधर सेवेना की क्यूइन सबसे कहरे ही होती है, कि उनके पास खाने का स्टॉक्स भी खतम हो रहा है, और पानी के छोटे छोटे तलाब भी लगबग सूख चुके हैं, और अगर ऐसे ही हालात रहे तो उन्हें सर्भाइब करना मुस्किल हो जाएगा, चाल्स और उसकी टीम सेवेना की खोज करते हुए उसके बहुत करीब पहुच चुके थे, बिली पानी की तालास में आगे बढ़ रहा था, उसे अपनी फैमली के लिए पानी लेकर जाना था, वहीं कुछ दूर पे बफैलो और राइनो का ग्रूप आपस में पहले पानी पीने के लिए लड़ र रहा था, तब ही वो सब देखते हैं कि बिली पानी को लेकर भागता हुआ आ रहा है, और उसके पीछे बफैलो का एक ग्रूप पड़ा हुआ है, जूनियर खुस हो जाता है, कि उसके डैड इतने मुसीबतों का सामना करते हुए बे उसके लिए पानी लेकर आ रहे हैं, पर दुखी होकर वहाँ से चला जाता है, बोनी जूनियर से कहती है, कि उसे अपने डैड से ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए थी, पर वो कहता है कि उसे किसी से बात नहीं करनी, उसे अकेला छोड़ दे, बिली अपने दोस्स सोकराटीस के पास जाता है, और कहता है कि उसके साथ पानी की तलास में जाना होगा क्योंकि उसकी फैमिली को पानी की जरुरत है और उसे अपने बेटे जुनियर को भी दिखाना है कि वो एक लूजर नहीं है सुकरटीज उससे कहता है कि वो कहीं नहीं जाने वाला है क्योंकि वो यहां बहुत खुस है बिली अकेले ही जाने लग वहाँ बहुत ही खतरनाक जानवर रहता है जो वहाँ आने वाले को जिन्दा नहीं छोड़ता है। वहाँ पीछे देखता है तो खुस हो जाता है क्योंकि सोकरेटीस था वहाँ पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है। वहाँ सोकरेटीस बिली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया। उसने उस दिन वहाँ एक अलग क्रियेचर को दिखा जिसे इनसान कहते हैं। सुबह चाल सब को उठाता है वो बियर उनसे कहता है कि अब वो और कहीं नहीं जा सकता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा थक चुका है। चाल सबने दो एनिमल टॉबी और अस्माइली को बिली के साथ पानी ढूणने के लिए भेजता है और वो उन दोनों टटल के साथ बियर के साथ ही रहेगा। वो चारों वहां से आगे बढ़ जाते हैं और बहुत जल्द वो उस वैली के अंत तक पहुंच जाते हैं। इधर एक वाटर बोट के साथे वो चारों एनिमल होटल तक पहुंच जाते हैं। वो सब होटल के अंदर जाकर मस्ती करने लगते हैं। बिली और सोकराटीस वहां के कॉन्फरेंस रूम में पहुंच जाता है, जिसे देखकर वहां के सारे लोग बहुत डर जाते हैं, वो तुरंत होटल के ओनर को कॉल करते हैं, ओनर वहां का हंटर को आवाज देता है, हंटर अपनी बंदूग लेकर वहां आता है और बिली को पूल में गिर जाता है, पर वो हंटर वहां का एजिक्सन बटन दबा देता है, जिससे बिली डैम के पाइप से होते हुए बाहर गिर जाता है, पर वहां उसे टोटो बचा लेता है, टोटो उन सभी एनिमल को हंटर से बचाने के लिए उस होटल के एक रूम में उन्हें टोटो उन से कहता है कि उन्हें डैम के फ्लरट गेट्स को खोलना होगा, जिससे उनकी नदियों में वापस से पानी जाने लगेगा, टोटो उन सब को लेकर डैम के मोटर रूम में पहुंचता है, बिली फ्लरट गेट्स को खोलनी की कोसिस करने लगता है, तभी वहां वो ह स्माइली भी उसके थुरू ही बाहर आ जाते हैं वो हंटर जल्दी से फ्लाट गेट को बंद करता है और उन सब को माने के लिए अपनी जीप लेकर उनके पास पहुंचता है वो सब भागने लगते हैं वो अपनी जीप से उनका पीछा कर रहा होता है पर चाल्स उन दोनों टर वो सब वापस से सैवेना जाते हैं और सारे एनिमल्स को इकठा करके बताते हैं कि कैसे इंसानों ने उसके जंगल में आने वाले पानी को डैम में कैद करके रखा हुआ है और अगर अभी उन्होंने कुछ नहीं किया तो वो लोग बहुत जल्द खत्म हो जाएंगे और अग अभी वो देखता है कि उसके पीछे टोटो है वो उसे माने लगता है और गलती से बटन दबने की वज़ा से वो मिसाइल वहां के डैम के पाइप के अंदर चली जाती है पर वो फटती नहीं है टोटो किसी तरह उस प्लेन को लैंड करवाता है उस होटेल के मालिक का बेटा माया सुक्राटेज को उसके पिंजरे से आजाद कर देता है और इधर चाल्स अपने एनिमल्स को डैम पे अटेक करने को कहता है सब अपनी पूरी ताकत के साथ डैम को तोडने की कोसिस करने लगते हैं तब ही वो देखते हैं कि बफैलो और राइनो के टीम उनकी मदद के ल सारे जानवर उसमें बहकर जंगل की तरब जाने लगते हैं सुकरटेज भी बिली के पास आ चुका था और उस दिन के बाद सावेना में कभी पानी की कमी नहीं हुई सारे जानवर वह खुसी खुसी रहने लगे माया और उसके डैड भी यह देखकर खुस थे और इसी के गेह तो प्लीस दो लाक एंड शेर वीडियो और प्लीस सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेस्ट बेल इकन